नमस्कार, आप देख रहे हैं चौपाल समाचार। चौपाल समाचार की हर खबर समाज पर करती है। आज मैं इस खबर को आपको दिखाने जा रहा हूं। ये खबर भी समाज से जुड़ी है और संबंधित है स्ट्रीट लाइट योजना से। सबसे पहला सवाल मैं आपसे पूछूंगा कि क्या आपके पंचायत में स्ट्रीट लाइट लगे हैं, सोलर लाइट जिसको कहते हैं, या पोल पर जो लाइट आप देखते हैं, अगर साधारण भाषा में कहेंगे, क्या वो लाइट आपके पंचायत में लगा है? अगर लगा है तब भी यह वीडियो देखने के लिए है आपको, और नहीं है तब भी इस वीडियो को मैं ज़रूर कहूँगा आपसे कि इस वीडियो को पूरा देखें। और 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 दूसरी बात ये भी मैं कहूँगा, यदि चौपाल से आप नहीं जुड़े हैं तो ज़रूर चौपाल से जुड़ जाएं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा लें और आप अपने विचार को कमेंट के माध्यम से चौपाल में ज़रूर प्रेषित करें। मैं आपको जो बताने जा रहा हूँ ध्यान से सुने। स्ट्रीट लाइट योजना बड़ा ही महत्वपूर्ण योजना है और इस योजना में आप जो देखेंगे कि जिस तरह की बात कागजी रूप से बताई गई है, अगर पंचायत में वो इम्प्लीमेंट हो जाए तो मैं कहता हूं आपको कि आपको लगेगा कि आपका पूरा पंचायत उजाला में सराबोर हो गया है। आपका पंचायत का हर वो मोहल्ला, हर वो सार्वजनिक स्थान लगेगा कि रात में भी दिन नजर आ रहा है। योजना भी बेहतर है और इसको लेकर काम भी चल रहे हैं, पैसे भी खर्च हो रहे हैं, पंचायत में पैसे आए हैं, बहुत जगह ये इस योजना पर काम हुआ है, बहुत जगह पर होने वाला है। अगर हुआ है तब भी, नहीं हुआ है तब भी आपको इस वीडियो को देखना है, इस पर नज़र बनाकर रखना है। एक सक्रिय सामाजिक कार्यकर्ता भी यदि आप हैं तब भी, अगर आप जनप्रतिनिधि हैं तब भी, प्रशासनिक अधिकारी हैं तब भी आप इस वीडियो को देखें, क्योंकि यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक फॉरवर्ड भी करें। देखिए, मैं आपको बताना चाहता हूं, बस उसी भाषा को, उसी बातों को जो लेटर पंचायती राज राज विभाग बिहार सरकार के द्वारा जो निर्गत किया गया था, उस लेटर में योजना के बारे में बताया गया था कि क्या है योजना, कैसे इसका इम्प्लीमेंटेशन होगा। और आज मैं आपके स्क्रीन पर सबसे पहले वही दिखाना चाहता हूं। आप देखिए स्क्रीन पर कि इस योजना के इस लेटर में क्या कुछ कहा गया है। ये जो लेटर है ये आपको देख सकते हैं कि इस लेटर में ये जो जारी किया गया है बिहार सरकार पंचायती राज विभाग के द्वारा 17/9/2021 को ये लेटर इशू हुआ था और इसकी पूरी डिटेल जानकारी यहाँ पर आपको ऊपर ही दिख रही है। अब आगे आप देखेंगे इसका जो विषय है ये मुख्यमंत्री ग्रामीण सोलर स्ट्रीट लाइट योजना के क्रियान्वयन के संबंध में। इसमें इस लेटर को मैं धीरे धीरे पूरा आप इसको स्वयं भी पढ़ लें, बहुत ही बेहतर है। इसकी मोटी मोटी बात जो मैं आपको बताना ये चाहता हूँ कि ये जो योजना है, ये योजना गांव में सोलर स्ट्रीट लाइट के लक्ष्य की जो शत प्रतिशत प्राप्ति को लेकर ये बनाया गया है कि वहाँ पर सोलर स्ट्रीट लाइट लग जाए और ये जो रोशनी की समस्या होती है गांव में रात के समय, उन समस्या से निजात मिल सके, गांव-गांव में ये बातें लागू हो जाए। तो इसमें जो बताया गया है योजना का लक्ष्य, इसमें आप देखेंगे सामने ये बताया गया है, इस योजना के अंतर्गत ग्राम पंचायत के प्रत्येक वार्ड में सार्वजनिक उपयोग हेतु चरणबद्ध रूप से सोलर स्ट्रीट लाइट लगाए जाएंगे। ये योजना में लगाए जाएंगे, अगर आपके पंचायत में लग गए हैं तब भी और नहीं लगे हैं तब भी लगाए जाएंगे। आगे आप इसमें ध्यान से देखिए कि ये जो सोलर स्ट्रीट लाइट का जो अधिष्ठापन है, मतलब लगाया जाना है, इस योजना में सोलर स्ट्रीट लाइट का अधिष्ठापन पूर्व से अधिष्ठापित विद्युत वितरण पोल पर एंगल लगाकर 5 मीटर की ऊंचाई पर किया जाएगा। 5 मीटर की ऊंचाई पर पोल में जो है वो लगा दिया जाएगा, विद्युत का वो जो पोल है उसमें लगाया जाएगा और वहाँ पर लगाया जाएगा लाइट। लेकिन देखिए एक चीज़ और है कि इसमें जो है पोल पर जो लगाया जाएगा, प्रत्येक वार्ड के सार्वजनिक पथों, गलियों में अवस्थित हेतु विद्युत पोल पर सार्वजनिक स्थान में लगाने की बात सबसे पहले कही गई है कि सार्वजनिक स्थान में इसको लगाया जाएगा जहां पर लोगों का आना जाना रहता है, सामाजिक स्तर पर लोग जहां आते जाते हैं। इसमें क्या है कि स्थल का चयन, स्थल का चयन को लेकर के भी सामने ध्यान से देखिए। आप कभी-कभी ये लड़ाई होती रहती है पंचायत में, मैं कहूँगा ध्यान से देखिए कि मेरे दरवाजे पर लाइट, लाइट नहीं लगाए मुखिया जी, मेरे दरवाजे पर वार्ड मेंबर साहब लाइट नहीं लगाए। कैसे चयन होना है उसकी भी प्रक्रिया है। अगर आपको ये सब भी समस्या है तो इस नियम के तरीके से आप समझ लीजिए कि आपके दरवाजे पर अगर नहीं लगा है तो क्या आप इसमें फिट बैठ रहे थे कि नहीं बैठ रहे थे, या आपके दरवाजे के सामने जो चौराहा है वहाँ पर नहीं लगा और पड़ोसी के दरवाजे पर लगा दिया गया है, वो भी आप इसको देख सकते हैं। और उसको लेकर यदि कोई समस्या है तो संबंधित अधिकारी, पदाधिकारी, जनप्रतिनिधि से बात भी कर सकते हैं। साफ साफ इसमें बताया गया है कि सोलर स्ट्रीट लाइट का जो अधिष्ठापन किया जाएगा वो, वो, वो जो है ग्राम पंचायत के टोलों, बसावट क्षेत्रों में सड़कों, गलियों को देखते हुए प्रत्येक वार्ड में सार्वजनिक उपयोग हेतु औसतन 10 सोलर स्ट्रीट लाइट अधिष्ठापित किए जाएंगे। देखिए यहाँ पर जो बात है कि टोला, बसावट क्षेत्र जहाँ पर लोग रहते हैं, सड़क है, इस सब गलियाँ है, इन सब जगहों पर मिनिमम जो है औस-, औसतन में कहा गया है कि 10 सोलर लाइट आपको लगा देंगे उस वार्ड में। तो वार्ड समझिए बहुत छोटी जगह होती है और वार्ड के जहाँ पर जो लोग आते जाते रहते हैं, आप समझ सकते हैं कि चंद, अ, जगह ऐसी होती है जहाँ पर कि अंधेरा होता है, तो दरवाजे पर तो लोग अपनी लाइट लगा कर नहीं रखते हैं वर्तमान समय में। तो ये 10 लाइट यहाँ पर आपको लगा दिया जाएगा इस, इस योजना के माध्यम से, तो कितना बेहतर होगा। और देखिए मैं, मैं थोड़ा सा आपको स्क्रीन पर इसको स्क्रॉल कर देता हूं, आप स्वयं इसको पढ़ लें, लाइन बाय लाइन पढ़ लें, और हम लोग और बात करेंगे, ग्राउंड पर चलकर देखेंगे कहां पर लगा है, कहां पर नहीं लगा है, कैसे इस योजना का लाभ मिल रहा है, इन सब चीज़ों को हम लोग देखेंगे। पहले आप इसको समझिए, नहीं तो ऐसा होता है जिसको लिए मैं आप, आपको दिखा रहा हूं कि आपको सामने इस लेटर स्क्रॉल कर रहा है, इस लेटर में आप देखेंगे कि जो बातें लिखी गई है, गांव में जाकर अगर यही सवाल अगर किसी से पूछ दिया जाए तो वो कहते हैं आपने ये सुना कहाँ से था। तो मैं इसलिए पहले वीडियो दिखाना चाहता हूँ गांव-गांव के हर एक व्यक्ति को कि आप इसको देखिए, समझिए कि योजना क्या है, और इसको लेकर जब आप समझ लेंगे ना तो आपका अधिकार मिलेगा। मैं सबसे पहले यही कहूँगा, समझना जरूरी है, नहीं तो होती क्या है कि आधी जानकारी जो हो जाती है, आपके पास जानकारी रहती नहीं है, कोई बता देता है कि हमारे यहाँ, अ, मुखिया जी नहीं कर दिए तो उसके बाद विरोध हो गया, उनसे लड़ाई होने लगी और बहुत बहुत सारी बातें होती है, उसको लेकर नहीं। कहाँ पर लगना है ये देखिए, और गांव और पंचायत में जो विकास का जो अभी दौर चल रहा है ना, जो दौर चल रहा है, आप लोगों ने वोट देकर, आप लोगों ने मुखिया जी को चुनकर, अपने जनप्रतिनिधि को चुनकर जो शुरुआत की है, अब इस शुरुआत को बेहतर अंजाम तक लेकर जाना है। इसलिए हम चौपाल समाचार की टीम भी यह पहल कर रही है। इस वीडियो को पूरा देखें और लाइन बाय लाइन आप इसको पढ़ें। साथ ही साथ मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक भी दे, डाल दे रहा हूँ, वहाँ से भी आप इसको डाउनलोड कर, कर लेंगे और वहाँ से पूरा पढ़ेंगे। सोशल मीडिया के अकाउंट से भी मैं इसको शेयर कर रहा हूँ, आप उसको भी देखेंगे। और साथ ही साथ व्हाट्सअप नंबर अभी देख लें, सामने में जो नंबर डिस्प्ले करा ना, नंबर है six two zero six six one double zero six zero. आप इस नंबर पर हमें व्हाट्सअप करें कि मुझे भी इस लेटर की कॉपी चाहिए, तो हम आप तक ये कॉपी भेज देंगे व्हाट्सअप के माध्यम से। तो ज़रूर आप इसको देखें, पूरा इसको पढ़ें, योजना को सबसे पहले समझें। इसलिए मैं आपको आगे बता दे रहा हूँ मोटी मोटी बात जो महत्वपूर्ण है। वैसे आप इसको देख ही रहे हैं कि लाइट कहाँ पर लगाना है। इसमें क्या कहा, कहा जाता है कि वार्ड क्रियान्वयन प्रबंधन समिति द्वारा चयनित स्थान के अलावा ग्राम पंचायत अपने स्तर से 10 वैसे सोलर स्ट्रीट लाइट के अधिष्ठापन स्थानों का चयन कर सकेंगे जो वार्ड क्रियान्वयन प्रबंधन समिति की अनुमोदित सूची में नहीं है। अगर आपके ग्राम पंचायत मतलब कि मुखिया जी जो है वो भी 10 अपने जो इसमें क्षेत्र में है वो अपने स्तर से भी आपको वार्ड उसमें चयन कर देंगे और ग्राम जो, जो ग्राम पंचायत से के माध्यम से भी वहाँ पर लाइट लगेगी। तो देखिए ये सारी बातें मैं स्क्रॉल कर करके आपको दिखा दे रहा हूँ, आप इसको पूरा ध्यान से पढ़ें, समझें और फिर आपको जो है इसमें आप, आपके यहाँ लाइट लगे और बेहतर हो, यही मैं आपको चा, चाहता हूँ। देखिए इसमें और एक बात मैं बता दूँ, बहुत ही बहुत ही बेहतरीन बात है। आप कहिएगा कि लाइट तो लग गया हमारे यहाँ, अब है कि लाइट खराब हो गया है, अब इसका क्या उपाय करें, उसके लिए भी इस योजना में लिखा गया है। लाइट अगर आपके यहाँ लगा है और खराब हो गया या लगने वाला है, लगेगा और खराब हो जाएगा, तो यहाँ पर लिखा है कि सोलर स्ट्रीट लाइट का रख रखाव क्या हो रहा होगा, जो कंपनी जो इसमें है 5 वर्ष तक रखरखाव की जिम्मेदारी अधिष्ठापन एजेंसी की होगी। जो लोग इस लाइट को लगाएंगे 5 साल तक, 5 साल तक, मैं बात को दोहराना चाहता हूं, 5 साल तक उस लाइट के रखरखाव की जवाबदेही उनकी होगी, उन्हें ठीक करना है। और इसको लेकर ये ठीक जो करेंगे इसको लेकर भी बहुत ही बेहतर तरीका यहाँ बताया गया। यहाँ पर मैं आपको इसको पढ़ के सुना देता हूँ कि 5 वर्ष तक रखरखाव की जिम्मेदारी स्थापन अधिष्ठापन एजेंसी की होगी। इसके लिए कुल निवित राशि का 6% प्रति वर्ष की दर से भुगतान ग्राम पंचायत द्वारा एजेंसी को किया जाता रहेगा। 6% का भुगतान भी इनको जो है वो होता रहेगा। और, और ये जो, जो, जो ये लगाएंगे उनको देखना है। इसमें कहा है कि यह भुगतान वित्तीय वर्ष के माह अप्रैल और अक्टूबर में 2 किस्तों में तीन प्रतिशत की दर से किया जाएगा। तो तीन तीन प्रतिशत की दर से आपको ये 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 भुगतान होना है और इसको लेकर उनको करना है काम। ये भी बात जानी खराब नहीं होगा, लाइट खराब नहीं होगा। और पाँच वर्ष आप समझ सकते हैं कि लाइट पाँच वर्ष तक, अभी अभी चुनाव हुआ, अभी लाइट लगने वाला है और जैसे ही आपका लाइट लगेगा पाँच वर्ष तक लाइट जगह चक रहेगा, कितना बेहतर होगा। तो इस वीडियो को ज़्यादा से लोग शेयर करें। मैं बार बार कहूँगा चौपाल समाचार से जुड़ जाए। अगर आपके सामने आज भी वो सब्सक्राइब सब्सक्राइब करने का बटन लाल है ना, तो उसको क्लिक कर लीजिए। सही कह रहे हैं, हम लोग मिलकर बेहतर समाज का निर्माण करेंगे। और जल्दी से जल्दी इसको सब्सक्राइब करिए और साथ साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए, तभी जाकर ये बात बेहतर बात बेहतर लोगों तक पहुंचेगी और तभी जाकर और समाज बेहतर होगा। तो पाँच वर्ष तक जो बातें हैं वो बनाने का, इसको ठीक करने की जवाबदेही उनकी होगी जो इस एजेंसी में इन्होंने जो जो, जो लाइट लगाएंगे। और साथ ही साथ देखिए यहाँ पर जो है कि अगर अगर है ना कोई गड़बड़ी होगी तो गड़बड़ी होने के बाद भी, गड़बड़ी में भी यहाँ पर सारी जो जो ठीक ठाक करने की व्यवस्था है कि अगर असफल होगा तो उसको लेकर के भी प्रक्रिया यहाँ पर दी गई है। और इसमें अधिकारी पदाधिकारी जो हैं, जो इस योजना को लेकर जो समन्वय समिति बनाई गई है उसको लेकर के भी बात यहाँ पर रखी गई है। आप स्क्रॉल करता हूँ मैं, आप इसको देखते जाएंगे कि किस तरह से बात यहाँ पर रखी गई है। कहना ये है मुझे, देखिए बातें बहुत लंबी ना हो कि अगर अगर मैं आपको इसको पहले पूरा पढ़ लें कि शिकायत निवारण की व्यवस्था, देखिए यहाँ पर जो है कि अगर कोई समस्या होगी तो शिकायत निवारण की व्यवस्था भी इसी योजना के माध्यम से की जानी है। उसको लेकर जो लेटर जारी हुआ है उसी में लिखा गया है कि पंचायती राज विभाग द्वारा ऑनलाइन दूरभाष आधारित शिकायत निवारण तंत्र विकसित किया जाएगा। योजना के कार्यान्वयन के क्रम में पंचायती राज विभाग समय समय पर समुचित मार्गदर्शन जारी कर सकेगा। अभी आगे आने वाले समय में भी अगर कोई समस्या होती है तो जो पंचायती राज विभाग है इसके लिए मार्गदर्शन जारी कर सकेगा। तो देखिए यही बात है कि ये जो ये जो योजना है, मैं आपको इसी इसी लेटर को जो मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, लिंक में भी आपको डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा। कहना यह है कि देखिए योजना, जितनी भी योजना आती है पंचायत में, पहले भी आपने स्ट्रीट लाइट की योजना देखी थी और आया था हमारे पंचायत में। अभी आपकी वर्तमान स्थिति क्या है उस पर मैं नहीं जाना चाहूँगा, और या आप अगर देखेंगे तो आप स्वयं भी उसका आकलन कर सकते हैं। अगर आप व्यक्ति कोई सामाजिक कार्यकर्ता हैं या समाज के कोई नागरिक हैं, आपका अधिकार बनता है वहाँ पर देखे जाने पर के। लेकिन वर्तमान परिस्थिति में जो विकास का दौर अभी आया है और ये सात निश्चय टू की जहाँ तक बात हो रही है, उसमें उसमें जो पैसे आपको सरकार के माध्यम से, जो आप ही के पैसे, आपके समाज के पैसे, आपके द्वारा दिए गए टैक्स के पैसे, आपके द्वारा खरीदे गए सामान पर, मैं बार बार कहता हूं जो जो भी सामान की कीमत है उसमें जो सरकार को टैक्स देते हैं ना, गरीब से गरीब व्यक्ति, वो पैसा आता है आपके यहाँ घूमकर सरकार की योजनाओं के माध्यम से। और ये स्ट्रीट लाइट की जो योजना है, मुख्यमंत्री ग्रामीण सोलर स्ट्रीट लाइट की योजना है, इस योजना के माध्यम से मैं आपको कहूँगा कि आपका पंचायत अगर नहीं जगमगाया ना, तो फिर ये मौका नहीं मिलेगा, क्योंकि जब लाइट एक बार लगेगा फिर उसके बाद इस योजना का लाभ दोबारा नहीं मिलेगा। और फिर अगर आप लोग इस बार अगर बेहतर नहीं लगवा सके तो फिर अभी इंतजार करना पड़ेगा, मैं यही कहूँगा। और इंतजार क्यों करेंगे, हम सभी लोग मिलकर मिलकर करवाएंगे, बेहतर तरीके से करवाएंगे। हमारे मुखिया जी भी जो जिनको आपने चुना है, अपने वोट से चुना है, और बेहतर बेहतर मुखिया जी को आपने चुना है, मैं मानता हूँ बेहतर लोग हैं, बेहतर तरीके से काम करेंगे, समाज में बेहतर होगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोग शेयर करिए। मुख्यमंत्री ग्रामीण स्ट्रीट लाइट योजना गांव-गांव में पहुंचे, जगमगाए हमारा गांव, ये हमारी आशा है। दिन हो या रात हो, कभी दिक्कत ना हो। ये वर्तमान परिस्थिति जो अभी जिस तरह से ज़माना दौर जिस तरह से आगे बढ़ रहा है, उसमें हम सब लोग सम्मिलित हो जाएं, ये हमारी आशा है। अगर और भी कोई जानकारी चाहिए इस योजना के बारे में, व्यक्तिगत तौर पर भी आप मुझे कॉल कर सकते हैं, आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं, हमारी टीम से संपर्क कर सकते हैं। आप यदि अपने यहाँ की इस योजना को दिखाना चाहते हैं, आप मुझे संपर्क कर सकते हैं, हम आपके पास भी आएंगे और आपके यहाँ जो बेस्ट बेहतर चीज़ें हैं उन चीज़ों को लेकर देश दुनिया तक दिखाएंगे। साथ ही साथ मैं एक अपील करना चाहूँगा, हमारे खासकर जनप्रतिनिधि जो कि चुनकर आए हैं पंचायती राज व्यवस्था में, इधर वो पंचायत समिति हो, मुखिया हो, वार्ड अध्यक्ष वार्ड अध्यक्ष हो या जिला परिषद हो। देखिए, आपकी एक बहुत ही जो जो पद है वो बड़ा ही आशा से जुड़ा हुआ पद है। आप गांव के उस उस तबके से जुड़े हुए होते हैं या उस लोगों की आशा से जुड़े होते हैं जिन्हें लगता है कि हमारे पड़ोस में मुखिया जी हैं, मेरी मदद मिल जाएगी, हमारे गांव के मुखिया जी हैं, हमारे पंचायत के मुखिया जी हैं। तो इस आशा के अनुरूप थोड़ा सा काम करें और सब लोग कर भी रहे हैं, मैं महसूस करता हूं। अगर आप बेहतर कर रहे हैं तो आप संपर्क कर सकते हैं चौपाल को, हम आपकी बेहतरी को भी देश दुनिया को दिखाएंगे। लेकिन हम आपसे यही अपील करेंगे कि ये जो सोलर स्ट्रीट लाइट की योजना है ना, ये बहुत ही बेहतर योजना है। अगर एक बार लाइट लग गया ना पंचायत में तो समाज बड़ा ही बड़ा ही आ, मतलब कि बेहतर हो जाएगा, ये मैं आशा रखता हूँ। क्योंकि रोशनी जहाँ पर आती है, उजाला जहाँ पर आता है, वहाँ पर आशा आती है, वहाँ पर विश्वास बनता है, वहाँ पर समाज में बेहतरी आती है, वहाँ पर गलत जो प्रकोप है उस प्रकोप से भी लोग बचते हैं। तो सोलर स्ट्रीट लाइट की योजना मैं आशा रखूँगा कि आप सभी बेहतर तरीके से गाँव ग्राम में इसको स्थापित करेंगे, लोगों को मदद करेंगे और लोगों से मदद भी बेहतर तरीके से प्राप्त करेंगे। मैं यहाँ के तमाम लोगों से भी मैं अपील करना चाहूँगा, इस योजना में लगने वाले जितने भी अधिकारी, पदाधिकारी, जनप्रतिनिधि हैं, उनको सहायता करें, मदद करें, योजना का लाभ लें। साथ ही साथ इस वीडियो को भी शेयर करें कि इस योजना के लाभ से जो लोग वंचित हैं या उस योजना का लाभ नहीं ले पा रहे हैं, उन्हें भी इसके जानकारी मिले। अगर कोई दिक्कत होती है तो इस पर हम लोग नज़र बनाकर रखेंगे। आज के लिए बस इतना ही। फिर से अपील हमारी, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि ये चौपाल मिलकर हम लोग गांव ग्राम की जो व्यवस्था है उसको बेहतर बनाएंगे। तो इससे जो सब्सक्रिप्शन का जो बटन है ज़रूर क्लिक कर लें। अगर आप Facebook पेज पर देख रहे हैं तो इस पेज को लाइक कर लें, व्हाट्सअप से भी जुड़ जाएं, instagram पर भी हमें आप फॉलो कर सकते हैं, Twitter से भी जुड़ जाएं। समस्या और समाधान हम सभी के पास है, मिलकर बेहतर समाज बनाएंगे। आज के लिए बस इतना ही। कैमरा पर्सन राहुल कुमार के साथ मैं हूं Abhishek Anand, Chaupal Samachar के लिए धन्यवाद।